हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, CBCS वाले जो बच्चे हैं जिनका एडमिशन 2019, 2020 या 2021 का है, उनकी फाइनल सेमेस्टर सेमेस्टर 6 की Datesheet आ चुकी है। इसके अलावा अगर आपका एडमिशन इन तीनों ईयर में से किसी भी ईयर का है और आपका सेकंड, फोर्थ या सिक्स सेमेस्टर में ER है तो आपकी भी Datesheet release हो गई है, टेंटेटिव Datesheet। अब आप सेमेस्टर 6 में आ गए हो तो ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि टेंटेटिव Datesheet ही फाइनल Datesheet होती है। कुछ एक दो परसेंट चांसेस होते हैं कि Datesheet चेंज हो जाए। और ये जो Datesheet आई है रेगुलर, NCWeb और SOL की ही आ चुकी है। तो यहाँ पर हम एग्जामिनेशन विंग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आए हैं। सबसे पहले अगर हम BA programme की बात करें तो BA programme की Datesheet हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये आप लोग देख सकते हो। अब वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर वाली चीज़ हर बार नहीं बताई जाएगी। खैर, एग्ज़ाम BA programme के 25 मई से हैं और सेमेस्टर 6 के एग्ज़ाम 26 मई से हैं। तो इन Datesheet के अकॉर्डिंग आपके एग्ज़ाम होंगे। दो अलग-अलग डेट्स में एग्ज़ाम होंगे। आपका एक्चुअल डेट या एक्चुअल शिफ्ट कौन सी है वो आपके एडमिट कार्ड में क्लियर हो जाएगी। ठीक है। अच्छा जी, ये सेमेस्टर 6 के एग्ज़ाम जो चलेंगे फाइनली वो 8 जून तक चलेंगे। फिर अगर सेमेस्टर 4 में ER है या एक्चुअल में सेमेस्टर 4 में हो तो वो सारे एग्ज़ाम BA programme के जो ख़त्म हो रहे हैं CBCS mode के 23 जून तक ख़त्म हो रहे हैं। उसके अलावा BCom की बात करें SOL के बच्चों की तो इनके एग्ज़ाम 21 मई से शुरू होंगे सेकंड सेम के। फिर सिक्स सेमेस्टर का एक्चुअल एग्ज़ाम 24 मई से शुरू होगा और ये सारे एग्ज़ाम जो आपके ख़त्म होंगे BCom वाले बच्चों के ये 7 जून तक ख़त्म हो जाएंगे। उसके अलावा BCom honours की बात करें SOL के बच्चों की तो इनके जो एग्ज़ाम है वो आपके 21 मई से सेकंड सेम के शुरू होंगे। सिक्स सेम का पहला पेपर जो आपका रखा गया है वो 28 मई को रखा गया है और सारे एक्चुअल पेपर जो ख़त्म हो रहे हैं वो 6 जून को ख़त्म हो रहे हैं। ये जो Datesheet है दोस्तों ये टेंटेटिव Datesheet है। इन Datesheet में चेंजेस भी देखने को मिल सकते हैं या फिर इन Datesheet में कुछ ग्लिचेस भी हो सकते हैं, तो घबराने वाली बात नहीं है। इंग्लिश ऑनर्स या पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के जो एग्ज़ाम हैं अगेन 21 मई से शुरू हो रहे हैं। सेमेस्टर 6 का एग्ज़ाम 27 मई से शुरू हो रहे हैं और ये सारे एग्ज़ाम जो एक्चुअल में चलेंगे वो 6 जून तक चलेंगे। ठीक है, तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही थी एग्जामिनेशन ब्रांच की तरफ से एग्जामिनेशन डेट्स के रिलेटेड। और इसके अलावा आप यहाँ देख सकते हो रेगुलर और NCWeb की BA programme की Datesheet भी आ चुकी है। ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो एग्ज़ाम 22 मई से शुरू हो रहे हैं और एक्चुअल में इनके जो एग्ज़ाम ख़त्म होंगे वो 11 जून को ख़त्म होंगे। ठीक है, और ये जनरिक इलेक्टिव की रेगुलर की अलग Datesheet आती है या इसके लिए इन्हांसमेंट कोर्स की, वो आप अपने अकॉर्डिंगली देख लीजिएगा। तो ये एक इन्फॉर्मेशन आई थी एग्जामिनेशन ब्रांच की तरफ से। Thank you.